हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप बच्चों के sweater, ladies sweater, cardigan, jacket, girls top, frock, muffler, shawl, stole, baby blanket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, बार बार बारह बारह फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और चौदह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। ये जो नीचे बॉर्डर बनाया गया है, इसकी वीडियो मैंने पहले ही चैनल पर अपलोड की हुई है। अगर आपने अभी तक इसकी वीडियो नहीं देखी है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप इस वीडियो को देख सकते हैं। ये जो बॉर्डर डिजाइन बनाया गया है, इसको बनाने के लिए हमें 12 के मल्टीपल प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होते हैं। लेकिन जब हम ऊपर डिजाइन बनाएंगे तो इसको बनाने के लिए 12 के मल्टीपल प्लस चार फंदे लेने होंगे। तो ये जो बॉर्डर हमारा जितना भी बनाना है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें कहीं पर भी एक फंदा ऊपर बढ़ा देंगे तो हमारा ये डिज़ाइन इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ लास्ट में एक फंदा बढ़ाया है, तो यहाँ पर थे मेरे बारह तीन छत्तीस और प्लस तीन थर्टी नाइन और ऊपर हो गए हैं मेरे बारह के मल्टीपल प्लस चार यानी फोर्टी फंदे। तो जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। बिल्कुल सेम तरीके से बॉर्डर के बाद आपको सिलाई बनानी है, सिर्फ एक फंदा आपको बढ़ाना होगा। यहाँ दो फंदे से पहले आप एक फंदा यहाँ पर बढ़ा लीजिए तो सेम आपका डिजाइन एडजस्ट हो जाएगा अगर इस बॉर्डर पे बनाते हो तो। तो चलिए अब हम इस डिजाइन को बनाना शुरू करते हैं। डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। पहला फंदा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे एज स्टिच के बाद, यानी टोटल हमारे यहाँ पर तीन फंदे हो गए हैं। अब देखिएगा यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। ये जो हमारा धागा है इसको हम अपनी तरफ ही रखेंगे और ये वाला जो फंदा है इसको हम यहाँ पर ऐसे सीधा बना देंगे। तो देखिए जब हमने धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को सीधा बनाया तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर से हम धागे को वापस अपनी तरफ ले आएंगे, इस एक फंदे को हम ऐसे पलट देंगे। अब देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे। धागा हमारा अपनी तरफ है और इन तीन का हम यहाँ एक फंदा बना देंगे।
ये देखिए, तीन का जब हमने एक फंदा बनाया तो यहाँ दो फंदे हमारे कम हो गए। एक जाली से यहाँ पर बढ़ गया, एक जाली से यहाँ पर बढ़ गया। अब इससे आगे देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो ये देख लीजिए एडजस्ट स्टिच के बाद अब यहाँ से यहाँ तक टोटल हमारे बारह फंदे हो गए हैं। मैं आपको गिन के दिखा देती हूँ। ये एडजस्ट स्टिच हो गया, उसके बाद दो, चार, छः, आठ, दस और ये बारह। अब इसी डिजाइन को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो ध्यान से देखिए, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ ही रहे और एक फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे। फिर धागा वापस अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से फंदे टाइट हों तो आप लूज कर सकते हो। धागा अपनी तरफ रहे और बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा हम बना देंगे। तीन का एक करने पर दो फंदे कम हुए तो एक जाली यहाँ आ गई, एक यहाँ आ गई। फंदे हमारे जो बढ़ते हैं वो घटते हैं तो इक्वल रहते हैं। अब फिर से छह फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इसी डिजाइन को हम फिर से रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ ही रखेंगे और एक फंदे को सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे, इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से तीन फंदे में सिलाई डाल लेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा हम बना देंगे। तो जाली भी आ गई और तीन का एक हो गया। फिर छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए अगर सेम बॉर्डर के बाद आप ये डिजाइन बनाते हो तो यहाँ आप एक फंदा बढ़ा लीजिए। अब मैंने पहले यहाँ पर बढ़ा लिया था, तो अब देखिए ये तीन फंदे बचे हैं, इनको हम लास्ट में उल्टा बुन लेंगे, एक, दो और ये हमारा एज स्टिच तीन। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई, दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर। जो फंदे इधर उल्टे बनाए वो इधर सीधे, जो इधर सीधे बनाए वो इधर उल्टे। तो आप एक बार उल्टी साइड से सिलाई को देख लीजिए, उसके बाद तो आपको सीधे उल्टे ऑटोमेटिक नज़र आने शुरू हो जाएंगे। पहला फंदा एज स्टिच हो गया, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दस फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः सात, आठ, नौ और ये दस। एज स्टिच के बाद ये हमने दो सीधे और आठ उल्टे का डिजाइन बनाया। इसी को बार बार रिपीट कीजिए। तो धागा पीछे ले जाएंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ और आठ फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, नौ और ये दस। देखिए दो हमारे सीधे हो जाते हैं और दस हमारे उल्टे होते हैं, तो ये मतलब आपके बारह फंदे हो जाते हैं यहाँ से यहाँ तक। पूरी सिलाई में आपको उल्टी साइड से ऐसे बुनते जाना है, दो सीधे और दस उल्टे, दो सीधे और दस उल्टे, यानी बारह फंदे का डिजाइन है। फिर धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ और दस फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, दो सीधे और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो दो सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा, जितना डिजाइन देखने में सुंदर लग रहा है बनाने में उतना ही आसान है। पहला फंदा एज स्टिच हो गया, यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू है। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब ये जो जाली से फंदा हमारा बन गया इसको हम यहाँ सीधा बना लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को सीधा बुनेंगे। इधर हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे, यहाँ साथ के साथ हम घटा के बराबर करते जाएंगे। धागा अपनी तरफ कर लेंगे, ये जो जाली वाला फंदा है इसको हम पलट देंगे। देखिए ये एक जाली, ये फंदा, ये फंदा, इन तीन में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे। धागा पहले ही अपनी तरफ कर लेना है और इन तीन का यहाँ एक फंदा बना देंगे। देखिए एक जाली यहाँ आई और एक यहाँ आई, इसके लिए तीन का एक कर दिया तो फंदे हो गए बराबर। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, फिर धागा पीछे, इस जाली से बने हुए फंदे को सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, इस जाली वाले फंदे को ऐसे पलट लेंगे और बैक साइड से यहाँ अब तीन फंदों में एक साथ सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ रहे और तीन का एक फंदा हम ऐसे बुन देंगे। फिर पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, जाली वाला फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ। एक फंदे को सीधा बुनेंगे तो यहाँ एक जाली और आ गई। धागे को वापस अपनी तरफ कर लेंगे, इस फंदे को पलट के और बैक साइड से यहाँ तीन फंदों में सिलाई डाल लेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। फिर पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, और लास्ट के तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे। तो ये हमारी यहाँ पर तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड पर, जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बनाइए, उल्टे हैं उनको उल्टा बनाइए, यानी एडजस्ट स्टिच के बाद दो सीधे और दस उल्टे। तो मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ हमारी यहाँ कंप्लीट हो गई। पांचवी सिलाई सीधी साइड पर, पांचवी सिलाई को आप देखिए कैसे बनाएंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। एडजस्ट स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे और अब यहाँ दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए जाली हमारी हर बार इसी फंदे पर आएगी जिसमें हमारी पहली जल-, जाली आई थी। तो धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को हम सीधा बुन देंगे तो एक जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस जाली वाले फंदे को पलट देंगे, एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदों में अब हम बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे, धागा अपनी तरफ रहे और यहाँ तीन का एक फंदा बना देंगे। तो देखिए दो जाली जो आती हैं तीन का एक करके फंदे बराबर हो गए। अब चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब इसी डिजाइन को बार-बार रिपीट करते जाएंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और दो सीधे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा ये सीधा तो जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ, जाली वाले फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से धागा अपनी तरफ करके तीन का एक फंदा बना देंगे। फिर चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ एक जाली और आ गई। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से यहाँ तीन का एक फंदा बना देंगे। फिर चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा बना दीजिए। तो पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाइए। छह सिलाइयाँ पूरी करने के बाद अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई को आप देखिए, क्योंकि अब मैं आपको सिर्फ सीधी साइड की सिलाइयाँ ही बुनकर दिखाऊंगी, उल्टी साइड की सिलाइयाँ काफ़ी आसान हैं। तो एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर धागे को पीछे करेंगे और यहाँ तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और यहाँ एक फंदा हम सीधा बना देंगे। तो एक जाली और आ गई, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस जाली वाले फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा बना देंगे। तो यहाँ जाली भी आ गई और तीन का एक भी हो गया। तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से तीन फंदे का यहाँ एक फंदा हम बना देंगे। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये वाला तीन। अब फिर से इसी डिजाइन को बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर से धागा अपनी तरफ ले आएंगे और इस जाली वाले फंदे को पलट के बैक साइड से तीन फंदों में सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा यहाँ बना देंगे। फिर तीन सीधे, ये देखिए, एक, दो और ये तीन। लास्ट में भी तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा बना दीजिए। तो यहाँ सात सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बना दीजिए। तो ये देखिए आठ सिलाइयाँ मैंने पूरी कर ली हैं। अब नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए, एज स्टिच को हम इस तरह से उल्टा बुन लेंगे। इसके बाद दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे और ये देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे हमने सीधे बनाए। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा हम ये सीधा बुनेंगे तो एक जाली हमारी और आ गई। धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, जाली वाले फंदे को पलट के अब बैक साइड से तीन फंदे में सिलाई डाल लेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा हम बना देंगे।
तीन का एक करने के बाद दो फंदे ये सीधे। ये हो गई है हमारे, देखिए यहाँ पर एक डिजाइन कंप्लीट हो गया। अब हमारा नेक्स्ट डिजाइन है। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार, सॉरी चार फंदे हमें यहाँ पर सीधे बनाने हैं, क्योंकि पांच तो हमारे तब बनेंगे जब हम धागा अपनी तरफ करके और इस फंदे को सीधा बनाएंगे, तो हमारे यहाँ पांच फंदे हो गए। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से यहाँ तीन फंदे का एक फंदा हम बना देंगे। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार। इधर जाली से बढ़ते जा रहे हैं और इधर हम जाली भी डाल रहे हैं और तीन का एक करके घटा रहे हैं, तभी हमारा ये डिजाइन इस तरीके से बनता है। तो धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, जाली वाले फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से यहाँ तीन फंदे का एक फंदा हम बना देंगे। दो फंदे अब सीधे और लास्ट में हमारे तीन बचेंगे, इनको हम उल्टा बुन लेंगे। तो नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे दिखे बना दीजिए। दस सिलाइयाँ मैंने पूरी कर ली हैं। ग्यारहवीं सिलाई और सीधी साइड पर, ग्यारहवीं सिलाई पर देखिए एज स्टिच के बाद हम दो फंदों को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और अब पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को हम सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और जाली वाले फंदे को पलट देंगे और टाइट हो तो फंदों को लूज कर लेंगे। फिर बैक साइड से धागा अपनी तरफ रखते हुए तीन का एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, तो जाली भी आ गई और तीन का एक भी हो गया। अब एक फंदा सीधा, फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। दो उल्टे, धागा पीछे, पांच सीधे, एक दो तीन चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से यहाँ तीन फंदे का एक फंदा हम बना देंगे। अब एक फंदा सीधा, फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। दो उल्टे, धागा पीछे, पांच फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे।
पाँच सीधे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ़ कर लेंगे, एक फंदा सीधा। तो जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ़। इस जाली वाले फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा बना देंगे। यहाँ एक फंदा अब ये सीधा। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको उल्टा बुनिए। तो 11 सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। बारहवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे दिखे वैसे बना दीजिए। तो ये देखिए बारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट कर ली हैं। अब आज ये इसकी तेरहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। ये देखिएगा एडजस्ट स्टिच हो गया और इसके बाद हम दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और ये दो। धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन देंगे। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और इस जाली वाले फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से यहाँ तीन फंदे का एक फंदा हम बना देंगे। तो यहाँ से सीधे फंदे सारे ख़त्म हो गए हैं, जाली से इधर हमारे बढ़ते गए हैं। तो यहाँ एडजस्टीज को छोड़कर ये बारह फंदे का डिजाइन है, इसी को अब हम बार बार रिपीट करेंगे। दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे और छः सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ़ जाली वाले फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा हम बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे और छह सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ़, एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ़, इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा बना देंगे। लास्ट में हमारे तीन फंदे बचेंगे, इनको हम उल्टा बुन देंगे। तो तेरहवीं सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौदहवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे दिखे वैसे बनाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चौदह सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो गया है। अब आप इन्हीं फोर्टीन फोर्टीन रोज को जब बार बार रिपीट करेंगी तो बहुत ही प्यारा सा आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया है, मेरा बताने का तरीका पसंद आया है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.